नमस्ते दोस्तों, COMPETITIVE EXAM MASTER STUDY channel में आप सब लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020 ये टॉपिक कवर करने वाले हैं, जिसमें हम राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, द्रोणाचार्य पुरस्कार, ध्यानचंद पुरस्कार, अर्जुन पुरस्कार और मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्राफी यह सभी पुरस्कार कवर करने वाले हैं। दोस्तों, भारत में प्रतिवर्ष राष्ट्रीय खेल पुरस्कार यह 29 अगस्त को हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद जी के जन्मदिन पर दिया जाता है। यह पुरस्कार राष्ट्रपति भवन में आयोजित एक सम्मान समारोह में भारत के राष्ट्रपति के हाथों दिया जाता है। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार यह भारत का सर्वोच्च पुरस्कार है। दोस्तों, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार यह भारत के पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय राजीव गांधी जी के नाम से इस पुरस्कार की शुरुआत 1991-92 से की गई थी। यह पुरस्कार किसी भी किसी वर्ष में किसी खिलाड़ी द्वारा किए गए खेल में उत्कृष्ट एवं अभूतपूर्व प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। दोस्तों, इस पुरस्कार के तहत खिलाड़ी को सम्मान स्वरूप एक पदक दिया जाता है, प्रशस्ति पत्र दिया जाता है और साढ़े सात लाख रुपए नकद प्रदान किए जाते हैं। दोस्तों, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम खिलाड़ी थे विश्वनाथन आनंद, जो कि शतरंज खेल से संबंधित है। दोस्तों, हमें एग्जाम में ऐसा भी पूछा जा सकता है कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम खिलाड़ी कौन थे, जिसका उत्तर रहेगा शतरंज खिलाड़ी विश्वनाथन आनंद। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की शुरुआत दोस्तों 1991-92 से की गई थी। दोस्तों, इस वर्ष पांच खिलाड़ियों को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया है, जिसमें पहले है रोहित शर्मा, जो कि क्रिकेट खेल से संबंधित है। दूसरे है मनिका बत्रा, जो कि टेबल टेनिस खेल से संबंधित है। तीसरी है रानी रामपाल, जो कि हॉकी खेल से संबंधित है। चौथी है निवेश फोगट, जो कि कुश्ती खेल से संबंधित है। पांचवी है मनियप्पन थंगावेलु, जो कि पैरा एथलेटिक ऊंची कूद इस खेल से संबंधित है। द्रोणाचार्य पुरस्कार। द्रोणाचार्य पुरस्कार का आरंभ 1961 से किया गया था। यह पुरस्कार ऐसे प्रशिक्षकों को दिया जाता है जिनके द्वारा प्रशिक्षित खिलाड़ी प्रशिक्षित किए गए खिलाड़ी या टीम ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उत्कृष्ट प्रदर्शन किया हो। दोस्तों, द्रोणाचार्य पुरस्कार यह 1961 से स्टार्ट हुआ है दोस्तों, और यह पुरस्कार कोच यानी प्रशिक्षकों को दिया जाता है। इस पुरस्कार के तहत प्रशिक्षकों को गुरु द्रोणाचार्य की कांस्य प्रतिमा दी जाती है और प्रशस्ति पत्र और 5 लाख रुपए नकद दिए जाते हैं। दोस्तों, इस पुरस्कार में द्रोणाचार्य जी की कांस्य प्रतिमा दी जाती है और प्रशस्ति पत्र दिया जाता है और पाँच लाख रुपए नकद प्रदान किए जाते हैं। इस साल द्रोणाचार्य पुरस्कार आजीवन क्षेत्र में आठ लोगों को दिया गया है, जिसमें पहले है पुरुषोत्तम राय जो कि एथलेटिक खेल से संबंधित है। दूसरे है रमेश पठानिया जो कि हॉकी खेल से संबंधित है। तीसरे है कृष्ण कुमार हुड्डा जो कि कबड्डी खेल से संबंधित है। चौथे है शिव सिंह जो कि बॉक्सिंग खेल से संबंधित है। पांचवें है ओम प्रकाश दहिया जो कि कुश्ती खेल से संबंधित है। छठवें है धर्मेंद्र तिवारी जो कि तीरंदाजी खेल से संबंधित है। सातवें है विजय भालचंद मुनीश्वार जो कि पैरा पावर लिफ्टिंग खेल से संबंधित है। आठवें है नरेश कुमार जो कि टेबल टेनिस खेल से संबंधित है, टेनिस खेल से संबंधित है। द्रोणाचार्य पुरस्कार जो कि नियमित श्रेणी में पाँच लोगों को दिया गया है, जो कि पहले है जूड फेलिक्स सेबेस्टिन जो कि हॉकी खेल से संबंधित है। दूसरे है कुलदीप कुमार हांडू जो कि वशु खेल से संबंधित है। तीसरे है गौरव खन्ना जो कि पैरा बैडमिंटन खेल से संबंधित है। चौथे है जसपाल राणा जो कि शूटिंग खेल से संबंधित है। पांचवें है योगेश मालविया जो कि मल्लखम्ब खेल से संबंधित है। दोस्तों, अगला पुरस्कार है ध्यानचंद पुरस्कार। भारत सरकार द्वारा वर्ष 2002 से यह पुरस्कार दिया जाता है। यह पुरस्कार खेलों में आजीवन उपलब्धि के लिए प्रदान किया जाता है। ध्यानचंद पुरस्कार उन खिलाड़ियों को दिया जाता है जिन्होंने न केवल खेल में उत्कृष्ट प्रदर्शन किया हो, बल्कि सक्रिय खेल जीवन से संन्यास के बाद भी खेल के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया हो। इस पुरस्कार के तहत एक प्रशस्ति पत्र, धातु का तमगा तथा पाँच लाख रुपए नकद प्रदान किए जाते हैं। दोस्तों, मेजर ध्यानचंद पुरस्कार के तहत प्रशस्ति पत्र, धातु का तमगा यानी कि धातु की मूर्ति दी जाती है और पाँच लाख रुपए नकद प्रदान किए जाते हैं। ध्यानचंद पुरस्कार जो कि पहला दिया गया है दोस्तों कुलदीप सिंह भुल्लर को, जो कि एथलेटिक खेल से संबंधित है। दूसरे है अजीत सिंह जो कि हॉकी खेल से संबंधित है। तीसरे है जिंसी फिलिप्स जो कि एथलेटिक खेल से संबंधित है। चौथे है सुखविंदर सिंह संधू जो कि फुटबॉल खेल से संबंधित है। पांचवे है लाखा सिंह जो कि बॉक्सिंग खेल से संबंधित है। छठवीं है तृप्ति मुलगुंडे जो कि बैडमिंटन खेल से संबंधित है। सातवें है एन एस उषा जो कि बॉक्सिंग खेल से संबंधित है। आठवें है प्रदीप श्री कृष्ण गंधे जो कि बैडमिंटन खेल से संबंधित है।
दोस्तों, नौवें है सत्यप्रकाश तिवारी, जो कि पैरा बैडमिंटन खेल से संबंधित है। दसवें है मंजीत सिंह, जो कि नौकायन खेल से संबंधित है। ग्यारहवें है मनप्रीत सिंह, जो कि कबड्डी खेल से संबंधित है। बारहवें है जे रंजित कुमार, जो कि पैरा एथलेटिक खेल से संबंधित है। तेरहवें है स्वर्गीय सचिन नाग, जो कि तैराकी खेल से संबंधित थे। चौदहवें है नेत्रपाल हुड्डा, जो कि कुश्ती खेल से संबंधित है। पंद्रहवें है नंदन पी बल, जो कि टेनिस खेल से संबंधित है। अर्जुन पुरस्कार भारत सरकार द्वारा 1961 से यह पुरस्कार प्रारंभ किया गया है। अर्जुन पुरस्कार उन खिलाड़ियों को दिया जाता है जिन्होंने पिछले तीन वर्ष में किसी खेल में राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उत्कृष्ट प्रदर्शन किया हो तथा उस खिलाड़ी में नेतृत्व क्षमता, खेल भावना एवं अनुशासन के गुण हो। अर्जुन पुरस्कार में खिलाड़ी को पुरस्कार स्वरूप एक प्रशस्ति पत्र दिया जाता है और अर्जुन की कांस्य प्रतिमा एवं पाँच लाख रुपए नकद प्रदान किए जाते हैं। दोस्तों, अर्जुन पुरस्कार के तहत खिलाड़ियों को एक प्रशस्ति पत्र दिया जाता है, अर्जुन की कांस्य प्रतिमा भी दी जाती है और पाँच लाख रुपए नकद प्रदान किए जाते हैं। दोस्तों, इस वर्ष 27 खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार प्रदान किया गया है, जिसमें पहले थे चिराग चंद्रशेखर शेट्टी, जो कि बैडमिंटन खेल से संबंधित है। दूसरे है विशेष दुंगुवंशी, जो कि बास्केटबॉल खेल से संबंधित है। तीसरे है सात्विक साईराज रनकी रेड्डी, जो कि बैडमिंटन खेल से संबंधित है। चौथे है ज्योति चंद, जो कि एथलेटिक खेल से संबंधित है। पांचवें है सूबेदार मनीष कौशिक, जो कि बॉक्सिंग खेल से संबंधित है। छठवें है लवलीना बोरगोहेन, जो कि बॉक्सिंग खेल से संबंधित है। सातवें है ईशांत शर्मा, दोस्तों ये क्रिकेट खेल से संबंधित है। आठवीं है दीप्ति शर्मा, जो कि क्रिकेट खेल से संबंधित है। नौवें है अतुल दास, जो कि तीरंदाजी खेल से संबंधित है। दोस्तों, हमें एग्जाम में एक खिलाड़ी का नाम दिया जाता है और पूछा जाता है वो किस खेल से संबंधित है, तो हमें खिलाड़ी और उसके नाम भी याद रखने पड़ेंगे। दसवां है मनु भाकर, जो कि शूटिंग खेल से संबंधित है। ग्यारहवें है सावंत अजय अनंत, जो कि घुड़सवारी खेल से संबंधित है। बारहवें है सौरव चौधरी, जो कि शूटिंग खेल से संबंधित है। तेरहवें है मधुलिका सुहास पाटनकर, जो कि टेबल टेनिस खेल से संबंधित है। चौदहवें है काले सारिका सुधाकर, जो कि खो खो खेल से संबंधित है। पंद्रहवें है दत्तू बाबन बोकानार, जो कि नौकायन खेल से संबंधित है। सोलहवें है दीपिका, जो कि हॉकी खेल से संबंधित है। सत्रहवें है दीपक, जो कि कबड्डी खेल से संबंधित है। अठारहवें है आकाशदीप सिंह, जो कि हॉकी खेल से संबंधित है।
दोस्तों उन्नीसवें है दिविज शरण, जो कि टेनिस खेल से संबंधित है। बीसवें है शिव केशवन, जो कि विंटर स्पोर्ट्स खेल से संबंधित है। इक्कीसवें है संदेश जी गन। संदेश जीगन यह फुटबॉल खेल से संबंधित है। बाईसवें है अदिति अशोक, जो कि गोल्फ खेल से संबंधित है। तेईसवें है संदीप, जो कि पैरा एथलेटिक खेल से संबंधित है। चौबीसवें है मनीष नरवाल, जो कि पैरा शूटिंग खेल से संबंधित है। पच्चीसवें है दिव्या ककरन, जो कि कुश्ती खेल से संबंधित है। छब्बीसवें है राहुल अवारे। राहुल अवारे यह कुश्ती खेल से संबंधित है। सत्ताईसवें है सुयश नारायण जाधव, जो कि पैरा एथलेटिक खेल से संबंधित है, जो कि पैरा तैराकी खेल से संबंधित दोस्तों। अगला है मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी। दोस्तों इस पुरस्कार की शुरुआत 1956-1957 से की गई थी। इस ट्रॉफी को प्रतिवर्ष उस विश्वविद्यालय को प्रदान किया जाता है जिन्होंने अंतर विश्वविद्यालय खेलों में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया हो। इस ट्रॉफी में प्रथम पुरस्कार के रूप में ट्रॉफी तथा 10 लाख रुपए नकद दिए जाते हैं। द्वितीय पुरस्कार में 1 लाख रुपए प्रदान किए जाते हैं तो तृतीय पुरस्कार में पचास हज़ार रुपये नकद प्रदान किए जाते हैं। दोस्तों इस साल मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी यह पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ ने जीती है। तेनजिंग नोर्गे नेशनल एडवेंचर पुरस्कार 2019 2019 जो कि प्रथम दिया गया है केवल हिलेकेन कक्का, जो कि लैंड एडवेंचर से संबंधित है। दूसरे है सत्येंद्र सिंह, जो वाटर एडवेंचर से संबंधित है। तीसरे है गगन यादव, जो कि एयर एडवेंचर से संबंधित है। स्वर्गीय मगन बिस्वा, इन्हें लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार दिया गया है। पांचवें है अनीता देवी, जो कि लैंड एडवेंचर से संबंधित है। छठवें है कर्नल सरफराज सिंह, जो कि लैंड एडवेंचर से संबंधित है। सातवें है टका तामुत, जो कि लैंड एडवेंचर से संबंधित है। आठवें है नरेंद्र सिंह, जो कि लैंड एडवेंचर से संबंधित है। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे वीडियो की लिंक अपने सभी दोस्तों में शेयर कीजिए। दोस्तों अगर आप चाहते हो कि हम ऐसे ही अच्छे वीडियो बनाते रहे तो चैनल को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो की लिंक अपने सभी दोस्तों में शेयर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।